नमस्कार friends, welcome to SARWODAYA IAS. Prelims 2023 का प्रीलिम्स जो है वो सिर्फ उसके लिए मान के चलिए कि आप थर्टी डेज़ बचे हैं, ठीक है, थर्टी थर्टी फाइव डेज़ बचे हैं यूपीएससी के और लेस देन वन मंथ बचा है UPPCS का। तो इस वीडियो में आपसे मैं आपको बताऊंगा कि क्या तरिश्मा है, आपको मैं बताना चाहूँगा कि किस तरीके से इस, इस, इस प्रीलिम्स को क्वालिफाई किया जाए। बहुत लोग हैं जिन्होंने तीन चार अटैम्प्ट दे चुके हैं, उनका प्रीलिम्स नहीं क्लियर होता है, चार पाँच अटैम्प्ट हो गए हैं, लास्ट अटैम्प्ट है या सेकंड लास्ट अटैम्प्ट है, उसको किस तरीके से आप ट्वेंटी एट्थ मई और फोर्टीन मई को आप किस तरह अप्रोच करें एग्जाम को, ठीक है। आज मतलब ये जो लास्ट टाइम है किस तरह स्पेंड करें, इससे रिलेटेड बात करूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, छोटा वीडियो होगा, आप लोग ज़रूर देखिए, ठीक है। और SARWODAYA IAS चैनल के यूट्यूब चैनल और SARWODAYA IAS चैनल के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, ज्वाइन कर लीजिए। देखिए इस तरीके के वहाँ पे क्वेश्चन चल रहे हैं जो कि बड़े ही इंपॉर्टेंट हैं और इस डायरेक्ट क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेंगे। देखिए, India will celebrate two thousand three as a tourism exchange year, तो ये अलग अलग चीज़ों से हम इस इन क्वेश्चंस को बनाते रहते हैं आपके लिए। Battle of Saraighat, fought on on the bank of which river, ठीक है। इसी तरह country's first night safari will begin Anangtal, ठीक है, धर्मशाला डिक्लेरेशन किस चीज़ से रिलेटेड है। इस तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे और डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, SARWODAYA IAS चैनल। अच्छा, मेरा मेरा नाम फ़ारूक है, मैंने एम फिल किया लखनऊ यूनिवर्सिटी से, मैंने यूपीएससी मेंस और पीसीएस मेंस लिखे इंक्लूडिंग इंटरव्यू, और पिछले लगभग तीन साल से मैं आईएएस और पीसीएस एस्पिरेंट्स को गाइड कर रहा हूँ। <clears throat> अब आते हैं मेन मुद्दे। देखिए, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है प्रीलिम्स से रिलेटेड, ठीक है, और मैंने कॉन्फिडेंटली क्लियर किए हैं प्रीलिम्स, तो उसमें क्या जो मैंने देखा कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर, देखिए जो सबसे बड़ी चीज़ है, तो एक चीज़ तो ये समझ लीजिए, मोटिवेशनल वीडियोज़ और ये सब देखने से आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। कॉन्फिडेंस तब आता है जैसे आप, जैसे मेरी पॉलिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है, जो पॉलिटी जो आपका सब्जेक्ट है जीएस का, मैं कहता हूँ आप अगर फिफ्टीन क्वेश्चन मुझे देते हैं ना यूपीएससी में, आईएएस में, तो मैं तेरह से चौदह क्वेश्चन बहुत आराम से सही करूँगा, थर्टीन से फोर्टीन क्वेश्चन मैं बहुत आराम से सही करूँगा। तो ये चीज़ मुझे अंदर से कॉन्फिडेंस देती है कि हाँ मैं क्वालिफाई कर सकता हूँ इस एग्ज़ाम को, ठीक है। तो अच्छा, कट ऑफ अगर आप देखें तो कट ऑफ जो क्या हो रहा है, धीरे धीरे गिर रही है ना नीचे की तरफ। कट ऑफ को अगर आप देखेंगे यूपीएससी की तो लगभग आ, क्या कह सकते हैं आप, एट्टी फाइव से नाइन, एट्टी फाइव के अराउंड इस बार रही है, ठीक है। तो एट्टी फाइव के लिए मतलब आपको करेक्ट क्वेश्चन अराउंड फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर चाहिए होंगे, ठीक है। तो अगर मेरा कहने का मतलब है, आप अपने बेसिक्स पे काम कीजिए, ठीक, तो ये अब मैं आपको तलिस्मा दे रहा हूँ। जो आपका क्या है, बेसिक्स अगर स्ट्रांग होंगे तो आप कॉन्फिडेंटली अप्रोच करेंगे पेपर को, आप डरेंगे नहीं। और अगर आप अगर आप ज़्यादा टाइम करंट अफेयर पे देंगे तो आपके बेसिक्स रह जाएंगे। करंट अफेयर वैसे भी भूलने की चीज़ है, करंट अफेयर वैसे भी आपके दिमाग से निकल जाएगा, ठीक है। तो मान लीजिए करंट अफेयर अगर आप पढ़ते हैं और वहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं तो चांसेस आर देयर कि आप दस करें, ग्यारह करें, इससे ऊपर नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप बेसिक्स अच्छे करते हैं तो पॉलिटी के पंद्रह में आप आराम से बारह कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से ज्योग्राफी के से बारह क्वेश्चन में आप आराम से आठ नौ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ऐड अप करेंगी। मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग रखेंगे, उनको रिवाइज़ करके रखेंगे, तो आप ईजिली कट आप ईजिली भाई पचास क्वेश्चन जिसके सही हैं, मतलब निगेटिव मार्किंग को नेट मैं बता रहा हूँ, निगेटिव मार्किंग को एडजस्ट करके जिसके पचास सही हैं वो तो पहले, वो तो नेक्स्ट डे से ही मेंस पढ़ने लगेगा ना। तो आप इस बेसिक्स को, आप अपने बेसिक्स को इस, इस इन लास्ट डेज में ठीक से पढ़िए। करंट अफेयर को दीजिए टाइम, लेकिन प्रोपोर्शनेट दीजिए कि क्या कितना आता है और कितना हमें देना है। पंद्रह परसेंट आपका जो टोटल टाइम है उसका, उसका पंद्रह परसेंट आप दीजिए करंट अफेयर पे, ठीक है। मैंने जब भी प्रीलिम्स किया, क्लियर किया और मैंने इस चीज़ को यूपीएससी में मैंने इस चीज़ को उससे देखा कि करंट अफेयर को बहुत ज़्यादा लोड लेने वाला चीज़ नहीं है। करंट अफेयर को आप fifteen to eighteen percent time दीजिए अपने टोटल टाइम का, ठीक है। Fifteen to eighteen percent time दीजिए, रिमेनिंग टाइम आप अपने बेसिक्स पे दीजिए और बेसिक्स से ही आपका पेपर क्लियर होगा, बेसिक से ही आपका पेपर क्लियर होगा। यही मेरा तलिस्मा है जिसको आपके लिए अगर आप इसको अप्लाई करेंगे तो आप इसका रिजल्ट भी देखेंगे, ठीक है। ठीक है, तो ये था आपका वो। आप लोग SARWODAYA IAS चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और अपने करंट अफेयर और जीएस की क्विज को सॉल्व करते रहिए। Thank you, thank you very much.